हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे हैं। मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की चैनलिंग यानी कि आप सभी जानते हैं आज भी एक न्यू पोर्टल है, यानी कि सिक्स नाइन सिक्स का पोर्टल है और ये पोर्टल हम सबको क्या ब्लेसिंग्स दे रहा है, क्या आपको Gifts मिले हैं, क्या आपको एनर्जी रिसीव होने वाली है और आपकी करंट एनर्जी इस पोर्टल के बाद क्या रहने वाली है, ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे बड़ी जो ब्लेसिंग्स हम सभी डिवाइन सोल्स को मिल रही हैं वो ये है कि जो भी Dm हो या Df हो, जिनकी लाइफ में third party इशू है, थोड़ा सा वो सरफेस पे आ रहे हैं और आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर भी मिले हैं उनसे, लेकिन वो इसलिए है क्योंकि ये पोर्टल उन सभी third party को, को रिलीज़ कर रहा है। या तो आपकी लाइफ में है या फिर आपके पार्टनर की लाइफ में है। किसी की भी लाइफ में अगर third party इशू है तो वो इस पोर्टल के एंड होते होते तक आप उससे रिलीज़ हो जाएंगे, आज़ाद हो जाएंगे। यानी जो भी आपके कर्मा हैं अपने थ्री डी लाइफ में, जो भी मेजर मेजर आपके कार्मिक चीज़ें हैं, यानी कि कुछ ऐसी जो आपको ना चाहते हुए भी वो चीज़ें आपको फेस करनी हो रही थी और आपको उनको निभाना भी पड़ रहा था, लेकिन अब जो ये एनर्जी शिफ्ट हुई है ये एक न्यू ब्लेसिंग्स के रूप में आप सबको रिसीव होने वाली है, क्योंकि आप सबकी लाइफ से कर्मा तो रिलीज़ हो ही रहा है, साथ में जो आपको मेजर ब्लेसिंग्स मिल रही हैं वो ये है कि आपकी लाइफ में जो फाइनेंशियल को लेकर के बहुत ज़्यादा इशू रहे हैं वो आपके इन्फिनाइटी में आ रहे हैं और साथ में आपके स्पिरिचुअल जो ग्रोथ है वो एक, एक सुंदर और एक हायर डायमेंशन में शिफ्ट हो रही है। यानी कि यहाँ से आगे अब जो आप सोचोगे, जो आप चाहोगे, जो आप मांगोगे वो ही आप रिसीव करोगे, ना कि अब ये ना आपके ऊपर रहेगा कि आप क्या सोच रहे हो, क्या मांग रहे हो, क्या अट्रैक्ट कर रहे हो। तो थोड़ा सा मेक श्योर कीजिएगा कि आप अपनी एनर्जी में क्या शामिल कर रहे हैं। बेशक अभी थोड़ी सी एनर्जी आपको ना जो आपको फील हो रही है, थोड़ा सा बेचैनी, थोड़ा सा घबराहट आपको हो रही है। सडनली जब आप नींद से जागते हैं तो बहुत आपको वॉमिटिंग जैसा फील होता है, घबराहट होती है, बीपी लो जैसा फील होता है, बीपी लो या हाई जैसा फील होता है। एनर्जी बहुत ज़्यादा कभी हाई होती है, कभी लो होती है।
बॉडी पेन आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे रहा है, साथ में आपको हेडेक जो है वो भी आपको परेशान कर रहा है। इन सब का जो भी तोड़ है वो यही है क्योंकि आप ना सबसे ज़्यादा रिलीजिंग मोड पे हैं, आप अपने अंदर के ब्लॉकेज को भी रिलीज़ कर रहे हैं। आपके अंदर जो भी आपके सेवन चक्रास में ब्लॉकेज इकट्ठे हुए हैं या कोई टॉक्सिक एनर्जी आपने कैरी किए हुए हैं, वो सारी की सारी रिलीज़ हो रही हैं। और ये रिलीजिंग यानी ये क्लींजिंग डिवाइन की तरफ से हो रही है और इसके चलते ही ना आपको थोड़ा सा इशू हो रहा है। साथ में अगर आप थोड़ा सा आप कभी साइलेंस में बैठे हैं तो आपने फील किया होगा कि आपके नाभि के नीचे जिस जहाँ पे हमारा रूट चक्रा होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको असेंशन हो रही है, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आपको फील हो रही है, जैसे कि गोल गोल कुछ चल रहा है, घूम रहा है। बॉडी में आपको कहीं भी ये सारी चीज़ें फील हो सकती हैं, लेकिन रूट पे अगर हो रही है तो आपके लिए ये इंडिकेशन है, ये डिवाइन की तरफ से मैसेज है कि इस जो एक्टिवेट हो रहा है यानी रूट चक्रा, यानी कि जो असेंशन आपको वहाँ पे फील हो रही है, उस असेंशन को आपको थर्ड आई पर लेके जाना है और थर्ड आई से आपको क्राउन चक्रा पे शिफ्ट करना है। जैसे ही आप इसे शिफ्ट करते हैं तो आप एक नए एक नए स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस को रिसीव करोगे, एक स्पिरिचुअल Gifts को रिसीव करोगे। वो क्या होगा कि आप ना सुपर कॉन्शियसनेस से जुड़ जाओगे। सुपर कॉन्शियसनेस क्या होता है? हमारे सबकॉन्शियस माइंड और सुपर कॉन्शियस माइंड और कॉस्मिक सुपर माइंड होता है। तो अभी हम अभी जब जैसे ही आप इस एनर्जी को अपने क्राउन पे शिफ्ट करोगे तो आप लोगों के आप लोगों के सबकॉन्शियस माइंड से कनेक्ट होना शुरू हो जाओगे। यहाँ पे कुछ सोल्स हो चुकी हैं, आई मीन ऑलरेडी हो चुकी हैं, जो आप कभी जैसे पल पल में आपकी एनर्जी चेंज हो रही है, कभी आपको दुख हो रहा है, कभी आपको खुशी हो रही है, कभी आपको बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रहा है, ये सारी एनर्जी ना आप लोगों की फील कर रहे हैं, पिक कर रहे हैं। अगर आपको नहीं पता कि ये किसकी एनर्जी है और क्या करना है तो आपको अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको प्रेयर करना है उन सब के लिए, जिसकी भी एनर्जी आप रिसीव कर रहे हैं उनके लिए प्रेयर कर सकते हैं। नहीं तो कुछ ऐसा करें कि मेडिटेशन में जा कर के डिवाइन से हेल्प लें और जानने की कोशिश करें कौन है जो आपसे कनेक्ट हो रहा है, क्योंकि यहाँ से ना आपकी चैनलिंग शुरू हो रही है। यहाँ से आप ना सभी के सबकॉन्शियस माइंड से कनेक्ट हो रहे हैं, जिसके चलते ना आप लोगों के होने वाली प्रॉब्लम को पहले से ही जान लोगे और आप उन्हें सॉल्व करना सीख जाओगे और उन्हें हेल्प देना शुरू कर दोगे। तो यहाँ से जो एक major channeling I mean major जो गिफ्ट आपको मिल रहा है वो दो हैं। एक तो है कर्मा रिलीज़ होना, दूसरा आप चैनलिंग के मोड पे आ रहे हैं, आप लोगों के सबकॉन्शियस माइंड से जुड़ रहे हैं। तीसरा आपका जो फाइनेंशियल इशू चल रहा है वो एक अबंडेंस जो है आपकी वो इन्फिनाइटी में आ रही है, एक बहुत प्यारी इन्फिनाइटी में आ रही है। आपके पास पैसों की जो किल्लत चल रही थी, जो दिक्कत चल रही थी, वो अब यहाँ पे रिलीज़ हो रही है। साथ ही साथ में आप अपने यूनियन को अचीव कर रहे हैं। यूनियन यानी कि अभी आपका शॉर्ट टर्म में यूनियन चल रहा था, लेकिन अब आप परमानेंटली हार्मनी यूनियन की तरफ बढ़ रहे हैं और उससे पहले आपको जो बेसिक बेसिक हायर लर्निंग करने हैं वो लर्निंग आप कर रहे हैं। सभी जानते हैं ट्विन फ्लेम जर्नी जब मिलती है तो हमें सबसे पहले अवेकन होना पड़ता है। तो ये अवेकन जैसे आप हो चुके हैं, लेकिन अब आपको लोगों के साथ में भी जुड़ना है, यानी सबके सबकी एनर्जी से कनेक्ट होना है। जैसे हम सभी Light Workers कनेक्टेड होते हैं, हम सब आपकी एनर्जियों से, ऐसे ही आपको डिवाइन की तरफ से कनेक्टेड किया जा रहा है ताकि आप भी अपने सोल पर्पस को रिसीव कर सको। तो यानी कि ये जो न्यू पोर्टल एनर्जी है ये आपको बहुत सारे Gifts दे के जा रही है। तो ये बस इसका इतना सा है कि अगर आप इस एनर्जी को अच्छे से संभाल पाते हैं, अच्छे से मेंटेन करके चलते हैं या मैं तो समझ के चलते हैं, तो आप इस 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 ही नाइन नाइन पोर्टल में अपने यूनियन को रिसीव कर सकते हैं। और साथ में आपको करना क्या है, सबसे ज़्यादा आपको लिक्विड फॉर्म में कुछ भी पानी हो या कोई आपका जूस वगैरह हो, जो भी आप लेना पसंद करें वो सबसे ज़्यादा यूज़ करें। और आप कुछ टाइम के लिए मेडिटेशन ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि ये टाइम आपका मन भी लग रहा है, ऐसा बात नहीं है, भले ही थोड़ा सा इरिटेश इरिटेशन होता है, लेकिन आपका जब भी आप बैठते हो तो डीप मेडिटेशन में जा रहे हो। जैसे ही डीप में जाना शुरू करोगे वैसे ही आप आपको चैनलिंग होना शुरू हो जाएगी, आपको मैसेज डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे और डिवाइन की जो ब्लेसिंग है वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। तो आपको अपने यूनियन के लिए ये थोड़ा सा काम जो आपको डिवाइन की तरफ से दिया गया है लोगों की हेल्प करने के लिए, सोल पर्पस से जुड़ने के लिए, तो ये आपको अलाउ करना है अपने लिए। तो यार ये है आज की चैनलिंग आपके लिए। I hope आपके साथ में रेजोनेट हुई है। रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में जैसे कि हमारी एक वीडियो पेंडिंग रह गई थी, वो थोड़ा सा मेरी जो ब्रदर की बेटी है वो थोड़ा सा बीमार हो गई थी, उसके वजह से मैं नहीं आ पाई, क्योंकि मुझे वो हमेशा मेरे पास ही रहती है। तो जब वो बीमार हुए तो ऑफकोर्स वो ज़्यादा मेरे पास थी, तो मुझ, मुझे लगा कि उसे ज़्यादा मेरी हीलिंग की ज़रूरत है, तो शायद डिवाइन ने मुझे अभी अलाउ नहीं किया। लेकिन मैं उसे बहुत जल्दी आपको ये मैसेज यानी ये वीडियो लेके आऊँगी कि आप अपने एंजल्स स्पिरिट गाइड से कैसे कनेक्ट करें ताकि आप अपनी जर्नी को ईजी बना सकें। तो मैं बहुत जल्दी वो वीडियो लेके आने वाली हूँ। उससे पहले आपको ये मैसेज देना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि आप कहीं ना कहीं जो थोड़ा सा टॉक्सिक एनर्जी को फील कर रहे हैं, तो ये आप सोच रहे हैं कि ये हमारे Dm की एनर्जी है या हमारी एनर्जी है। नहीं, ये किसी की एनर्जी नहीं है। ये आप दरअसल आप दूसरों के सबकॉन्शियस माइंड से जुड़ रहे हैं, इस वजह से आप ये फील कर पा रहे हैं। यानी आप दूसरों के दुख को अब आप फील करना शुरू करेंगे तो थोड़ा सा आपको प्रेयर करना है, डिवाइन से मेडिटेशन, डिवाइन से आपको हेल्प लेनी है और डायरेक्शन भी लेना है कि किस डायरेक्शन में हम काम करें जिससे कि हम लोगों की हेल्प कर पाएँ। तो कोई ना कोई अपना प्लेटफॉर्म रेडी करें और अपने, अपना साथ में दूसरों का हेल्प करें। तो यार इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और खुश रहें। अगर आपके साथ रेजोनेट हुआ है तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ चलती हूँ, बाय बाय।